हाय फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में हम ai tools की मदद से आर्डिनो में कोड करना सीखेंगे।
अरे मैया धोखा देख लियो।
आपको सिंपली क्या करना है, गूगल क्रोम पे जाना है और वहाँ पे आपको सर्च करना है Duino code generator, D U I N O, Duino code generator. उसके बाद जो आपका सबसे पहला साइट आएगा कोड फॉर आर्डिनो, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है, उसे आपको ओपन कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है let's generate code for Arduino that will, मतलब कि आर्डिनो का कोई भी कोई भी चीज़ यहाँ पे डालोगे तो उसका ये कोड जनरेट करके दे देगा। हम simply R G B L E D जो होता है उसका कोड जनरेट करेंगे, R G B L E D blinking code. तो हम यहाँ पे ये लिख दिए और जनरेट का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है, इसे आपको डायरेक्ट क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर नीचे में शो हो रहा है कि एक मिनट के अंदर आपका जो कोड है वो जनरेट हो जाएगा, लेकिन ये पंद्रह से बीस सेकंड के अंदर कोड को जनरेट करके दे देता है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कोड आ गया। यहाँ पे आप सिंपली कॉपी भी कर सकते हो और नीचे में एक कॉपी करने का ऑप्शन भी आ रहा है, यहाँ से आप कॉपी कर लो और आर्डिनो को ओपन करो। आर्डिनो को साइट को ओपन करना है और यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके डायरेक्ट आपके आर्डिनो में अपलोड कर देना है। इसे हम कट कर देंगे, ये आर्डिनो को अपलोड सॉरी अपग्रेड करने का वर्जन था, इसे हम कट करके हटा देंगे। न्यू टैब को हम यहाँ पे ओपन करेंगे और इसमें कॉपी पेस्ट करेंगे, इसे हम कट करके हटा देंगे और यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिए हम इस आर्डिनो कोड को। सबसे पहले हम वेरी वेरीफाई करेंगे, मेरा जो कोड है वो वेरीफाई हो चुका है। मेरे पास ये Arduino nano है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरे पास छोटा सा Arduino nano है, इसमें हम इस केबल को कनेक्ट करेंगे और इसे लैपटॉप में कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद जब हम इसमें कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे एक एलईडी जलता है इस तरीक़ा से। आप सभी को ये तो बात तो मालूम ही होगा। तो चलिए अब हम इसमें कोड को अपलोड करते हैं। जब हम इसमें कोड को अपलोड किए तो यहाँ पे ये कंपाइल नहीं हो, सॉरी इसमें अपलोड नहीं हो रहा है, कुछ एरर बता रहा है। तो यहाँ पे आपको आर्डिनो को सिलेक्ट करना होगा, जो भी आर्डिनो है आपका, Arduino nano है मेरा, तो हम Arduino nano को यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे। जो भी आपका आर्डिनो बोर्ड होगा उसे सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको पोर्ट सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर जो मेरा जो ये आर्डिनो है ये पुराना वर्जन का है, तो ओल्ड वर्जन में हम इसमें जाके सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जब हम इसमें अपलोड करते हैं तो ये मेरा जो कोड है आप देख सकते हो बहुत ही ईजिली अपलोड हो चुका है। अब कोड अपलोड होने के बाद चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसका सर्किट डायग्राम कैसे होगा। तो आपको कोड देख के ही समझ समझना होगा कि आपको किस तरीके से सर्किट बनाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रेड पिन नाइन में लगाना है, ग्रीन पिन टेन में लगाना है और ब्लू पिन जो है पिन नंबर एलेवन में लगाना है आर्डिनो के साथ। ये मेरे पास Arduino nano है छोटा सा, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये है R G B L E D, ये तीन कलर का एल ई डी ये जलता है और इसके ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है जी आर बी, ग्रीन, रेड और ब्लू, ये तीन कलर का ये जलता है और इसके नीचे एक माइनस का चिन्ह है, मतलब कि वो नेगेटिव पिन है। अब हम इसमें इस केबल को, सॉरी इस वायर को इसमें लगा देंगे क्योंकि हमें इसी के द्वारा इसका सर्किट का सर्किट को बनाना है। तो इसको हम इस वायर को इस तरीक़ा से सिंपली कनेक्ट कर देंगे। चारों चारों वायर में एक एक वायर को हम लगा देंगे, चारों पिन में एक एक वायर को लगा देंगे। और यहाँ पे आप याद रखना है जो निगेटिव पिन है वो ब्राउन पिन है, इसे अब हम इसमें लगाना है आर्डिनो के साथ। तो आपको आपने कोड में देखा था, कोड में लिखा हुआ था कौन कौन से पिन में लगाना है, नाइन, टेन और अलेवन। तो आपको ये नहीं देखना है कि लाल वाला इसमें लगाना है, ब्लू वाला इसमें लगाना है, आपको कोई भी किसी में लगा देना है।
उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो सबसे पहले हम ब्राउन वाला वायर लगाएंगे जो कि जी एन डी पिन है, इस पर जी एन डी लिखा हुआ रहेगा। आप इस पर आर्डिनो में देखोगे गौर से तो वहाँ पे जी एन डी लिखा हुआ रहेगा। उसके बाद पिन नंबर नाइन, टेन और अलेवन में लगा देना है, किसी भी वायर को किसी में आपको लगा देना है। आपको उतना उतना ये नहीं देखना है कि कौन सा लाल है, कौन सा ब्लू है और कौन सा ग्रीन है, आपको वो नहीं देखना है, डायरेक्ट उसमें लगा देना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब हम इसमें पावर सप्लाई देंगे। पावर सप्लाई देने के लिए हम इस केबल को लगा दिए और इसे हम लैपटॉप में लगा देंगे। जब हम लैपटॉप में लगाते हैं तो इसमें फाइव वोल्ट पावर सप्लाई आता है, तो आप देख सकते हो ये जल रहा है। तो जिस तरीका से इसमें कोड किया गया है, जितना सेकंड का या फिर जितना मिली सेकंड का, उस हिसाब से ये उस वो कलर उतना देर जलता है। उसके बाद अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इस कोड में कौन से कलर को कितना देर जलने के लिए इसमें कोड किया गया है। अभी मैंने लाइट बंद कर दिया तो आप देख सकते हो ये कुछ इस तरीका से जलता है और इसका जो ब्राइटनेस है वो भी बहुत ज़्यादा है। चलिए अब मैं आपको इसके कोड में थोड़ा सा चेंज करके दिखाता हूँ कि आप किस तरीका से इस कोड को चेंज करके थोड़ा सा डिफरेंट वे में आप इसे यूज कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे और मैं आपको थोड़ा सा कोड को चेंज करके दिखाता हूँ। चलिए अब मैं आपको कोड जो है उसे नज़दीक से दिखाता हूँ और मैं आपको इसे चेंज करके दिखाता हूँ। उसके बाद इसमें क्या इफेक्ट पड़ता है। सबसे पहले ऊपर में जो लाल कलर का एलईडी है उसका ऑन टाइम आप देख सकते हो और ऑफ टाइम आप देख सकते हो, 500 मिली सेकेंड दोनों का है। तो इसे हम चेंज कर देते हैं फिफ्टी, फिफ्टी मिली सेकेंड, इसे भी हम 50 मिली सेकेंड में चेंज कर देते हैं। नीचे में ग्रीन, ग्रीन का जो है ऑन और ऑफ टाइम जो है हज़ार हज़ार मिली सेकेंड का है, तो इसे भी हम फिफ्टी फिफ्टी कर देंगे। और उससे नीचे आप देख सकते हो ब्लू, ब्लू जो एलईडी बल्ब है उसका जो ऑन और ऑफ़ का टाइम है उसका भी हज़ार है, वन थाउजेंड है, जिससे भी हम फिफ्टी फिफ्टी कर देंगे। मतलब कि सबका जो टाइमिंग है ऑन होने का और ऑफ होने का टाइम सबका सेम कर देते हैं। उसके बाद ये सेम टाइम पे ये मतलब सॉरी मतलब कि ये फिफ्टी मिली सेकेंड जलेगा, फिफ्टी मिली सेकेंड बंद रहेगा। उसके बाद इसी तरीका से ये जलेगा और ये कंटिन्यूस पहले लाल फिर ग्रीन फिर ब्लू इस तरीका से जलता रहेगा कंटिन्यूस। चलिए मैं आपको सब, सब इसे चेंज कर दिए। अब चलिए इसे हम कोड को अपलोड कर देते हैं आर्डिनो में। अब आर्डिनो में जो कोड है वो अपलोड हो चुका है, तो आप देख सकते हो ये सेम टाइम यानी कि 50 मिली सेकेंड ये जलता है और बंद होता है। और सारा, सारा कलर जो है आर जी बी ग्रीन येलो और ब्लू, सॉरी ग्रीन रेड और ब्लू, सारा कलर ये सेम टाइम पे मतलब 50 मिली सेकेंड जलता है और 50 मिली सेकेंड बंद, 50 मिली सेकेंड के लिए वो बंद होता है। कंटिन्यूस ये जल रहा है इस तरीका से। तो आप भी इसी तरीका से ai टूल की मदद से आप किसी भी आर्डिनो कोड को, कोड को जनरेट करके आप इसे यूज कर सकते हो। और हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है, दिक्कत होता है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।